नमस्कार, स्वागत है आपका DHOBI GHAAT पर। मैं हूं अशोक वानखडे, फिर लाया हूं खबर के पीछे की खबर। खबर यह है, राजस्थान सरकार ने गुर्जरों के साथ अन्य पांच जाति को जोड़ते हुए पांच प्रतिशत आरक्षण देने का बिल विधानसभा में पारित किया। इसके बावजूद आंदोलनकारी Gurjar रेलवे के पटरी से उठने के लिए तैयार नहीं है। Gurjar पिछले तेरह सालों से आरक्षण के लिए लड़ रहे हैं और पिछले तेरह सालों में पांच बार विधानसभा ने गुर्जरों को आरक्षण देने का बिल पास किया है। पहला बिल दो हज़ार आठ में पारित हुआ, दूसरा दो हज़ार बारह में पारित हुआ, तीसरा दो हज़ार पंद्रह में पारित हुआ, चौथा दो हज़ार सत्रह में पारित हुआ और ये पांचवा बिल है दो हज़ार उन्नीस में पारित हुआ। लेकिन ये तमाम बिल जब सर्वोच्च न्यायालय में जाते हैं तो वहाँ रद्द किए जाते हैं। जब जब Gurjar हिंसक आंदोलन पर उतर आते हैं, सरकारें आनन फानन में विधानसभा में बिल पास कर उनका आंदोलन शांत करने का प्रयास करते हैं। कुछ दिनों के बाद जब कोई ना कोई उसको चैलेंज करता है तो सर्वोच्च न्यायालय उसे रद्द करता है और यह लुपा-छुपी का खेल पिछले तेरह सालों से राजस्थान में चल रहा है। खबर के पीछे की खबर यह है, इस बार आंदोलनकारी अभी भी आंदोलन में डटे हुए हैं। उनके नेता कर्नल बैंसला का कहना है कि हर बार की तरह इस बार हम मूर्ख नहीं बनेंगे, हम उस बिल का पूरा ड्राफ्ट देखेंगे। जिन लोगों ने बिल पास किया उन्हें यहां आना पड़ेगा और हमें समझाना पड़ेगा कि बाकी बिलों से ये बिल भिन्न कैसा है। ये बिल सुप्रीम कोर्ट में भी डटा रहेगा, ये भी guarantee सरकार को देनी पड़ेगी, तभी हम यहां से हमारा आंदोलन वापस लेंगे। आज शाम तक का अल्टीमेटम कर्नल बैंसला ने तमाम नेताओं को दिया था। देखना यह है कि ये नेता आके कर्नल बैंसला को क्या समझाते हैं, क्योंकि इस बिल का भी प्रारूप कमोबेश वही है जो पिछले चार बिलों का था। इसके मायने यह है कि यह बिल भी सर्वोच्च न्यायालय में टिक नहीं पाएगा। एक कहावत है कि आप सभी को एक बार मूर्ख बना सकते हैं, लेकिन एक आदमी को भी बार-बार मूर्ख नहीं बना सकते। Gurjar आंदोलन और उनका आरक्षण राजस्थान सरकार के गले में पड़ा हुआ सांप है। देखना यह है कि सरकार उसे कैसा टैकल करती है। यह खबर के पीछे की खबर। देखते रहिए DHOBI GHAAT।